Hello my dear students, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग हमारे इकोनॉमिक्स का सिक्स्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। हमारी इकोनॉमिक्स की जो जर्नी है काफ़ी अच्छी चल रही है, बहुत मज़ा आ रहा है। I hope आप लोग को भी बहुत मज़ा आ रहा होगा। ठीक है, मैं बहुत सुनता हूँ कि सर इकोनॉमिक्स बहुत टफ सब्जेक्ट है, सर उसके वर्ड्स नहीं समझ में आते हैं, ऐसा है वैसा है। बट my dear friends, मैं तुम लोगों को बता देता हूँ, हम लोग जो पढ़ रहे हैं, हम लोग जिस तरह से पढ़ रहे हैं, हर एक लाइन एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो I want all of you, ठीक है, मैंने पहले भी कहा था कि पेन और बुक लेके बैठो। मैं जब जब जिस चीज़ का वर्ड का मीनिंग बताते जा रहा हूँ, वहीं पे वो वर्ड लिख लेना है आप लोग को। ठीक है, तो I request all of you कि हम लोग जैसे मैं कंप्लीट कर रहा हूँ, आप लोग भी मेरे साथ कंप्लीट करते जाओ। इकोनॉमिक्स बिल्कुल टफ नहीं लगेगा आपको। ठीक है, वो माइंडसेट हमें हटा देना है कि भाई economics is a tough subject, bore subject, ये वो कुछ भी। Jay Sir पढ़ा रहे, बिल्कुल टफ नहीं है, बिल्कुल बोरिंग नहीं है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग सिक्स चैप्टर के साथ, Population In India. Population क्या होता है? जनसंख्या। हमारे कंट्री में आबादी कितनी है, कितने लोग रहते हैं हमारी कंट्री में, कितने लोगों का बॉर्न नए बॉर्न होते हैं, कितने लोगों की डेथ होती है, इसके बारे में हम लोग ये चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, Population In India. ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग पॉपुलेशन के साथ। Introduction, India is a developing country. My God, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम लोग को मालूम है अच्छे से। The rate of economic development of a country depends on दो चीजें, quantitative and qualitative growth. Of course हमें पता है, हमें इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी भी बढ़ना है, प्रोडक्शन भी बढ़ाना है, साथ में लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, लोगों की हेल्थ, लोगों का एजुकेशन भी बढ़ाना है। Quantitative as well as qualitative growth चाहिए। कैन बी मेजर्ड, कैसे पता चलेगा? तो इन टर्म्स ऑफ हमारा पॉपुलेशन कितना है, पॉपुलेशन का नेशनल इनकम कितना है, पर कैपिटा इनकम, मतलब जब नेशनल इनकम को टोटल पॉपुलेशन के साथ डिवाइड करते हैं तो पर कैपिटा इनकम होता है, वो कितना है, उससे हमको पता चलता है हमारा इकोनॉमी का ग्रोथ और डेवलपमेंट कितना हुआ है। पॉपुलेशन क्या होता है? Population refers to the number of people living in an area. एक दिए गए एरिया में कितने लोग जी रहे हैं, रह रहे हैं, ठीक है, at a given point of time. आज की तारीख में population of India is measured once in every ten years. India में पॉपुलेशन सेंसस कैलकुलेट होता है, सेंसस होता है हर दस साल में। 2011, 2001, 2021 में होना चाहिए था, अब तक हुआ नहीं है, हो जाएगा। India's population was 121 crore last time, ठीक है, आज की तारीख में कुछ 130 140 करोड़ के आसपास है कुछ। India's rank is second in world wide. China के बाद हमारा ही नंबर आता है पॉपुलेशन सबसे ज्यादा। जितना भी टोटल पूरे ग्लोब पे पॉपुलेशन है उसमें से 17.5 परसेंट Population In India में रहता है। कितना? 17.5% Population In India में है। साढ़े सात सौ करोड़ के आसपास पब्लिक है पूरे दुनिया में, उसमें से 130 करोड़ इंडिया में है। ठीक है, तो ऐसा बोला जाए तो हर सात में से एक इंडियन इंसान है, हर सात इंसान में से एक इंसान इंडियन होता है। तो तुम लोग ऐसा मत बोलना मैं चाइना में गया सात जन को खड़ा किया सातों सात चाइनीज थे, ऐसे नहीं, ये रेशियो निकाले हैं, सात में से एक इंसान इंडियन है। ठीक है, लेकिन जब हम लोग देखेंगे कि वर्ल्ड पूरा जितना लैंड एरिया है उसमें से इंडिया हमारा जो है वो लैंड कितना है, तो सिर्फ 2.4%, मतलब 2.4% लैंड पे 17.5% Population है, तो थोड़ा ओवरबर्डन हो गया इंडिया पे। ठीक है, अब पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स कौन कंपाइल करता है, कौन बनाता है, तो by the office of registrar general and census commissioner of India. ये एक ऑफिस है, वो लोग हर साल पॉपुलेशन, मतलब हर 10 साल में पॉपुलेशन निकालते हैं कि कितना पॉपुलेशन है हमारे कंट्री का। अभी पॉपुलेशन ग्रोथ कैसे हुआ है हम वो देखते हैं। India's population is very large in size, it is growing rapidly, बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है। Information regarding the size, structure and other characteristics वो आगे हमको सेंसस सर्वे के थ्रू मालूम पड़ेगा। देखो 1911 में हमारा पॉपुलेशन था 25.2 करोड़। उसके बाद वो क्या था, वर्ल्ड वॉर जैसा हुआ और बहुत सारे वहाँ पे एपिडेमिक्स आए थे, वो 10 साल बहुत ख़राब थे, तो हमारा पॉपुलेशन कम हुआ, तो 0.3% एनुअली हमारा पॉपुलेशन वो साल कम हुआ। उसके बाद 31 में 27.9 करोड़ हमारा पॉपुलेशन था, हर साल एवरेज ग्रोथ रेट 1% का था। उसके बाद 41 में 31.9%, हर साल एवरेज 1.3% एनुअल ग्रोथ हो रहा था। 51 में 36 करोड़ हुआ। अब यहाँ पे हमको इंडिपेंडेंस मिल गया। अब आप देखना कि ग्रोथ कैसे बढ़ रहा है हमारा, ठीक है, 36.1 करोड़, 43.9 करोड़, 54.8 करोड़, 68.3 करोड़, 84.6 करोड़, 102.7 करोड़ और 2011 में 121.2 करोड़। तो हमारा पॉपुलेशन कितना बढ़ते जा रहा है। हम लोग थे 25 करोड़ पे, 100 साल में हम लोग पहुंच गए 125, 121.2 करोड़ पे, ठीक है। 100 करोड़ हमारी पॉपुलेशन 100 साल में बढ़ गई, हर साल 1 करोड़ बढ़ रहा है एवरेज देखने जाए तो, ठीक है। अब क्या दिया हुआ है, ट्रेंड्स दिए हुए हैं, ठीक है, ट्रेंड्स पढ़ते हैं। तो मार्जिनल डिक्लाइन इन पॉपुलेशन एक बार सिर्फ ऐसा हुआ था 1911 से 21 में थोड़ा एपिडेमिक्स और उसके वजह से कम हुआ था पॉपुलेशन, बाकी हमेशा बढ़ रहा है, ठीक है। There was a marginal decline in population 25.2 crore से 25.1 करोड़ हो गया, ठीक है, क्योंकि वो टाइम पे इन्फ्लुएंजा, कॉलेरा, प्लेग ये सब बहुत चल रहा था। फिर year of great divide 1911 से 21, the decadal growth of population was negative. After 1921 there was a continuous increase, उसके बाद बढ़ते ही जा रहा है, ठीक है। Hence the Census Commissioner of India had designated the year 2021 as the year of great divide. 2021 के बाद कभी अपना पॉपुलेशन कम नहीं हुआ, इनफैक्ट बढ़ता ही रहा है, ठीक है। पॉजिटिव ग्रोथ रेट कितना है, 1.3% ड्यूरिंग द ये 1931 से 41 में। 51 के बाद देखो 36.1 करोड़ से सीधा 54.8 करोड़, कितना बढ़ते जा रहा है, ठीक है, ट्रेमेंडस राइज इन पॉपुलेशन। फिर 71 से 2001 मोर देन 2% ग्रोथ था एनुअली, कितना, मोर देन 2%, बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, मोर देन 2% एनुअल ग्रोथ, मतलब हर 10 साल में 20% हमारा पॉपुलेशन बढ़ रहा था, ठीक है। फिर slow down in population growth rate, 2001 से हमने बहुत सारी पॉलिसीज निकाली, लोगों को एजुकेट किया, हमें पॉपुलेशन कम करना है, तो उससे थोड़ा धीरे धीरे ग्रोथ कम हो गया। There is a indication of slow down, 1.9% से 1.4% हो गया 2001 से 2004 में, ठीक है। अभी ये थियरीज ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ दिए हुए हैं। Malthusian theory of population growth, Thomas Robert Malthus propounded this theory in his book An Essay on the Principle of Population in 1798 and modified some of its conclusion in the next edition 1803 में, ठीक है। पांच साल बाद उन्होंने कुछ चेंजेस लेके आए। According to Malthus, <clears throat> population increases in geometric progression. कैसे बढ़ता है? 2, 4, 8, 16, 32, 64 ऐसे बढ़ रहा है, ठीक है, पॉपुलेशन। और फूड सप्लाई कैसे बढ़ता है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो ये सीधा डबल हो रहा है पॉपुलेशन, लेकिन उसके सामने फूड सप्लाई बहुत स्लो हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होता है, इम्बैलेंस हो जाता है पॉपुलेशन और फूड सप्लाई के बीच में, ठीक है। Malthus states that the correlation, that a correction of the imbalance can be done by introducing preventive checks, जैसे कि लेट मैरिज कराओ, अभी इंडिया में हुआ, ठीक है, पहले गर्ल्स के लिए लीगल मैरिज एज 18 था, अब कितना हो गया, 21 हो गया, ठीक है।
By introducing preventive checks such as late marriage, पहले तो बाल विवाह ही हो जाते थे, फिर moral restraints. He also mentions about the positive and natural checks such as natural calamities, उस पर भी ध्यान रखना है। Natural checks operate and wash out the excess population. कभी कभी क्या होता है, एक साथ अभी ये पेंडेमिक आया तो एक्स्ट्रा जितने भी लोग थे एक साथ सब उड़ गए, ठीक है, उससे हमारा पॉपुलेशन पे कितना अच्छा इफेक्ट हो गया, ठीक है। ठीक है, as a joke is okay but I deeply I sorrow जिनके भी डेथ हुआ है उनके लिए, ठीक है। Natural checks operate and wash out the excess population and thus the balance is maintained. However, preventive checks are more dependable out of two. Natural checks तो ठीक है, लेकिन उसके लिए हमें पर्सनली भी चेक करते रहना चाहिए कि भाई हमारा पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तो नहीं बढ़ रहा है, अगर बढ़ रहा है तो उसके लिए कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स लेके आओ। Theory of demographic transition. The theory of demographic transition was given by A.J. Coel and E.M. Hoover in the book of Population Growth and Economic Development in Low Income Countries. According to this theory, every country passes through three stages. ठीक है, this theory explains the transition from high to low birth and death rates. ठीक है, तीन stages है। The theory shows a three-stage relationship between the economic development and population growth. According to this theory, as a country advances economically, जैसे जैसे हमारा कंट्री बढ़ता है, its population passes through three stage. First stage, low growth of population. Pre-industrialized हमारा प्रिमिटिव स्टेज, स्टार्टिंग का स्टेज था, मतलब हम लोग थोड़े ओल्ड मेंटेलिटी वाले थे। It is a the birth rate and the death rate both are very high, क्योंकि वो टाइम पे मेडिकल फैसिलिटीज नहीं थी, ठीक है, अंधविश्वास थोड़े बहुत थे, तो उसकी वजह से बर्थ रेट भी बहुत ज़्यादा थे और डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा थे। All under developed countries have pass, जितने भी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है वो यहाँ से पास हुए हैं। Social and economic condition such as mass illiteracy, लोग पढ़े लिखे नहीं होते वहाँ पे, ठीक है, सुपरस्टिशियस अंधविश्वास रहता है लोगों को, मास पॉवर्टी, लोग गरीब है, ऑर्थोडॉक्स पुरानी मान्यता वाले लोग हैं, लैक ऑफ मेडिकल फैसिलिटीज नहीं होती वहाँ पे, स्प्रेड ऑफ एपिडेमिक्स, एपिडेमिक्स जैसे कॉलेरा, डेंगू, वो सब वहाँ पे वो टाइम पे बहुत चल गया था, ठीक है, led to the growth of population. Before 1921 India first stage में था, ठीक है। Second stage, high growth of population, यहाँ पे बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट कम है, ठीक है। अभी इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोग्रेस धीरे धीरे स्टार्ट हो गया हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। Due to economic development death rate started falling. अभी डेवलपमेंट हो रहा है उसकी वजह से हमारा डेथ कम हो गया, बट बर्थ रेट तो वही कंटिन्यूस पेस पे जा रहे हैं।
अभी बर्थ रेट बढ़ रहा है, डेथ रेट कम हो गया, तो उसकी वजह से हमारा पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ने लग गया है। All developing countries including India are in the second stage. अभी हम लोग वहां पे, India is on the verge of entering the third stage. हम लोग धीरे धीरे थर्ड स्टेज पे एंटर हो जाएंगे। थर्ड स्टेज, थर्ड स्टेज क्या है? अभी रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन है और अर्बनाइजेशन। अभी अर्बनाइजेशन है, इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा है, लोगों के पास पैसे नहीं है खर्चा करने के लिए, ठीक है। तो वो लोग ऐसा सोचते हैं कि हम लोग को ज़्यादा एक्स्ट्रा एक्सपेंस नहीं करने, ज़्यादा बच्चे नहीं करते, ज़्यादा से ज़्यादा एक बच्चे करते। पहले के टाइम पे हमारे दादाजी और वो लोग को देखेंगे तो आठ दस भाई बहन होते थे। अब हम लोग देखेंगे हमारे भाई बहन दो या तीन मैक्स होते हैं, आगे की जनरेशन एक ही होगा, एक से ज़्यादा नहीं होगा। तो बर्थ रेट कम हो जाता है, डेथ रेट भी ऑलरेडी कम है, ठीक है। Both birth rate as well as death rate tend to decline. All developed countries जितने भी अमेरिका है, चाइना है, वो सब यहाँ पे आते हैं। चाइना का <clears throat> पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा था, तो उन्होंने आज से दो तीन डेकेड पहले ऐसा बोल दिया कि आप दो से ज़्यादा बच्चे नहीं कर सकते। अगर दो से ज़्यादा बच्चे करते हो तो जितनी भी गवर्नमेंट आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती थी वो आपको नहीं मिलेगी। मतलब वहाँ पे ऐसा है कि बहुत सारी फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट की ओर से आपके बच्चे की पढ़ाई के लिए, बाकी सब चीज़ों के लिए फैसिलिटीज़ मिलती है। तो अगर आपके पास दो से ज़्यादा बच्चे हैं तो आपको वो फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी। तो लोग बच्चे नहीं कर रहे थे, दो बच्चे मैक्सिमम। फिर पिछले दस साल पहले ऐसा होने लग गया चाइना में कि वहाँ पे बर्थ्स बहुत कम हो गए। पेरेंट्स ऐसा करते थे कि भाई <clears throat> हम दो बहुत है, हमको कोई बच्चा ही नहीं चाहिए। बच्चे के लिए वो आगे जाते ही नहीं थे। तो चाइना गवर्नमेंट को पता चला कि भाई इससे तो हमारा फ्यूचर खतरे में, क्योंकि हमारे पास यूथ्स ही नहीं होंगे तो आगे जाके हमारी इकोनॉमी को चलाएगा कौन। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने वो जो दो था, दो से रेस्ट्रिक्शन हटा के तीन कर दिया था, और तीन से अभी के डेट में वो लोग ने चार कर दिया कि आपको चार बच्चे भी होंगे तो चलेगा, गवर्नमेंट आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो वो क्यों किया? क्योंकि उनको पता है कि भाई फ्यूचर जो है वो यूथ से है, उनकी इकोनॉमी को चलाने के लिए यूथ चाहिए। यूथ नहीं होंगे तो उनका इकोनॉमी आगे नहीं बढ़ पाएगा। आज की तारीख में चाइना इंडस्ट्रियल हब क्यों है, प्रोडक्शन हब क्यों है? क्योंकि उसके पास लेबर अबेंडेंट अवेलेबल है, ठीक है। तो <clears throat> आज की तारीख में ज़्यादा करके कंट्रीज थर्ड स्टेज में जाना चाहते हैं कि जहाँ पे बर्थ रेट भी कम हो, डेथ रेट भी कम हो। इंडिया भी अभी सेकेंड स्टेज से निकल के धीरे धीरे थर्ड स्टेज में जा रहा है। बर्थ रेट डेथ रेट दिया हुआ है, ठीक है, ज़्यादा उस पर ध्यान ना देते हुए। हाँ, ये देखो यहाँ पे हमको दिया हुआ है थोड़ा एक एग्जांपल फनी सा दिया हुआ है। 1961 में एक कार में एक दो तीन चार पाँच छः जन थे, ठीक है, पूरी फैमिली, दादा दादी मम्मी पापा सब मिला के। और आज की तारीख में देखो ऐसे जा रहे लोग, ठीक है, इतना फैमिली बढ़ चुका है। तो ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो गया इंडिया में, अचानक से 25 करोड़ से हम लोग सीधा 120 130 करोड़ पे पहुंच चुके हैं, तो उसको हम लोग पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं। हाँ, तो इसी के साथ आज हमारा ये वीडियो खत्म होता है। आगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में आगे पॉपुलेशन एक्सप्लोजन देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you my dear students.